किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर बात करेंगे जो कि बारहमासी कागजी नींबू का सच भाग दो है। किसान साथियों, जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं इस पर हम काफ़ी विस्तृत रूप से पहले भी कई बार चर्चा कर चुके हैं, लेकिन एक किसान ने मुझे लिखकर भेजा है कि त्यागी जी आप इतनी मेहनत कर रहे हैं और इतना लोगों को समझा रहे हैं, फिर भी लोग नहीं समझ रहे हैं और अभी भी गलत पौधे खरीदकर और गलत हाथों में पड़कर और गलत बागवानी कर कर लाखों रुपए कमाने की बजाय लाखों रुपए पहले ही गंवा रहे हैं। एक किसान हैं नवेद शेख। नवेद शेख बड़वानी मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं और उन्होंने यह लेख लिखकर मुझे कई महीने पहले दिया था और अभी उनका फिर फ़ोन आया मेरे पास में कि त्यागी जी ने आपने उस पर वीडियो क्यों नहीं बनाई। कह रहे मेरे पास भी बहुत फ़ोन आते हैं और लोग पूछते हैं, तो आप इस पर वीडियो बनाइए, इससे किसानों का भला होगा। किसान साथियों, हो सकता है ये वीडियो थोड़ी लंबी हो। पिछले दो महीने में मुझसे बहुत नींबू के किसान मिले और बहुत ने पूछा और बहुत किसानों ने ये भी कहा कि जी हम तो लगभग लुट गए, हमारे से बहुत बड़ी गलती हो गई, अब इसको कैसे सीधे करें। तो आइए सुनिए मेरी जवानी और नावेद जी के विचार, बारहमासी कागजी नींबू का सच, क्या इससे आप लाखों रुपए कमा सकते हैं? नावेद जी के अनुसार आजकल कुछ नर्सरी वाले किसानों को बहुत बेवकूफ़ बना रहे हैं। अगर आप कागजी नींबू का जिसमें वैरायटी न पता हो, अगर उसका पौधा नर्सरी वाले से लेते हैं, जो कि गुजरात और महाराष्ट्र में बहुत उपलब्ध है, ये पौधे बीजू से तैयार होते हैं, लेकिन गुजरात और महाराष्ट्र के पौधों में फ़र्क है। गुजरात में उसको देसी कागजी नींबू कहते हैं, चूँकि कागजी नींबू की कौन सी वैरायटी है ये उन्हें नहीं पता। और कई वैरायटियों में जो कई नर्सरी में आप जाएंगे तो किसी का पौधा जो होगा उस पर जो नींबू लगेंगे वो थोड़े मोटे होंगे और किसी पर पतले होंगे। ये उन दस वैरायटियों में से कोई भी नींबू है जो कि मैंने आपको दिखाए थे, जो मैंने वैरायटी बताई थी। महाराष्ट्र में जो पौधे हैं, अगर आप जाओगे तो वहाँ लोग ये नहीं कहेंगे कि देसी कागजी नींबू है, वहाँ ये कहेंगे कि ये साई सरबती है, ये प्रमालिनी है, ये एन आर सी सी एट है, ये पी डी के भी बाहर है, या ये फूले सरबती है। ये है पहला सच।
ये पौधा वहाँ पर अच्छी से अच्छी नर्सरी में 20 से 30 रुपए में मिलता है। अब आप वहाँ जाएंगे, उसको लेकर आएंगे, जो लाने का खर्चा पड़ेगा, अगर आप लेकर भी आओ तो वो 50 रुपए का पड़ता है, आपको पड़ेगा। लेकिन अगर कोई लेकर वहाँ से आएगा तो वो अपना भी समय का और अपने जो अपना थोड़ा प्रॉफिट है वो भी ऐड करेगा, तो पौधे की कीमत 70-80 रुपए से लेकर 100 रुपए तक हो सकती है, वो भी बहुत अच्छी नर्सरी के पौधे की, जिसमें आपको ये बताएगा कि ये साई सरबती का पौधा है और ये प्रमालिनी का पौधा है। इसी पौधे को कुछ नर्सरी वाले कोलकाता पत्ती या बारहमासी कागजी नींबू कहकर 150 रुपये से लेकर 350 रुपये तक का बेचते हैं। तो लाखों रुपए आपने नहीं, उन्होंने कमाए हैं। आइए आगे इसमें वे बेचते हुए एक बात और कहते हैं, किसान को भ्रमित करते हैं, इसमें नींबू एक साल बाद ही आएंगे, और वो पौधा भी ऐसा दिखाते हैं जिस पर कुछ नींबू लगे हुए होते हैं। किसान साथियों, आप भी सोचिए, क्या एक साल का पौधा नींबू दे सकता है? चूंकि ये गुट्टी का पौधा है और गुट्टी के पौधे की उम्र उतनी मानी जाती है जितनी कि जिस पौधे से उस पर गुट्टी बन, बनाई गई है। अगर वो पौधा 10 साल का तो ये 10 साल का माना जाएगा, और शायद यही कारण है कि इसकी उम्र कम होती है। किसान साथियों, अगर आपका पौधा स्वस्थ नहीं होगा, पहले उसकी बढ़वार नहीं होगी, वो पूर्ण विकसित नहीं होगा, तो वो फल कितने दे सकेगा? ये इस प्रकार बात करके वे किसानों को भ्रमित करते हैं। अब आइए मैं आपको कुछ बिंदु ऐसे बताता हूं जिन पर आप सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे। इससे पहले मैं एक बात साझा करना शुरू करूंगा। जब भी मुझे कोई फ़ोन करते हैं और मेरे से पौधे मांगते हैं तो दो सवाल मुझसे ऐसे करते हैं जो मुझे बहुत अटपटे लगते हैं। पहला वो ये कहते हैं कि जी क्या इसमें गर्मियों में फल आएंगे? वे मेरी वीडियो में बताने के बाद भी कि नींबू के पौधे पर 3 बार फल आते हैं और हमारे उत्तर भारत में 2 बार फल आते हैं। लेकिन जो गर्मियों के नींबू की बात करते हैं, मार्च अप्रैल की बात करते हैं, मार्च अप्रैल के में फल आना दो बातों पर निर्भर करता है, और ये ध्यान से देखिए कि क्या किसी ने आपको ये बताया है इस बात को। पहली बात ये कि जब नींबू मार्च अप्रैल में मिलेगा तो उसके फूल अक्टूबर के अंत या नवंबर के शुरू में आ जाते हैं, और ये तभी आएंगे जब सितंबर में आपकी बारिश नहीं होगी। अगर सितंबर में बारिश हो गई जैसी पिछले साल हुई है तो आपको लोहे के चने चबाने पड़ेंगे फूल लाने के लिए। ये बात कोई नर्सरी वाला नहीं बताएगा, न उनको पता है, उन्होंने पढ़ा भी नहीं है।
और दूसरी चीज़ है कि अगर जनवरी में, जनवरी के अंत में और फरवरी के शुरू में जो हमारे यहाँ फ्रोस्टिंग होती है, पाला पड़ता है, अगर पाला पड़ गया तो जो छोटे-छोटे फल हैं वो भी ख़राब हो जाएंगे और आपकी फसल बिल्कुल बर्बाद हो जाएगी। क्या ये बातें किसी ने बताई हैं? आप किसी से पूछिए भी मत, थोड़ा अपना भी दिमाग लगाइए। और यही कारण है कि किसानों की लाखों की आमदनी कराने के बजाय लोग अपनी आमदनी कर रहे हैं। अब आइए बात करते हैं मुख्य बिंदुओं की। ये तो हुई पौधों की बात। अब आइए देखते हैं कि नर्सरी में जब आप जाते हैं पौधा लेने, वो नर्सरी वाला आपको क्या बातें बताता है। आप थोड़ा सोचिए इस बात को। पहली बात वो ये बताएगा कि आप पौधे हाई डेंसिटी पर लगाइए। किसान साथियों, पौधे बेचने के बाद उसे इससे कोई मतलब नहीं होता कि आपके पौधे चलेंगे, वो फल देंगे या नहीं देंगे। एक तो वो नींबू के पेड़ पौधों पर नींबू लगे हुए दिखाएगा और फिर कहेगा हाई डेंसिटी पर लगाइए। हाई डेंसिटी का मतलब होता है कि 10 बाई 10, कुछ को तो 8 बाई 8 पर लगवा दिए गए और कुछ किसानों के मुझे फ़ोन आए कि उन्हें 8 बाई 5 पर भी लगवा दिए गए, यानी कि अति सघन विधि पर। चलिए हम ये मानकर चलते हैं कि 10 बाई 10 पर लगाया तो एक एकड़ में 550 पौधे लगवाए उसने। किसान साथियों, नींबू का पौधा अगर आपको बहुत ही ज़्यादा इच्छा हो रही है तो 15 बाई 15 से कम पर बिल्कुल मत लगाइए। इसकी जो सही दूरी है, मुझे गुजरात के कई किसानों ने कहा है कि ये क्या हो रहा है कि हमारे यहाँ तो 20 बाई 20 या 25 बाई 25 पर लगाते हैं। नवेद भाई के अनुसार पौधा 18 बाई 18 फीट या 20 बाई 20 फीट पर लगाना चाहिए। किसान साथियों, अगर प्रयोग करना है तो एक बहुत छोटे से एरिए में कर लीजिए, आप आधा बीघा में कर लीजिए और देखिए पौधा कितना फैलता है। अब यहाँ पर यह बात ध्यान रखिए कि आप पौधा 15 बाई 15 फीट से बिल्कुल भी कम नहीं लगाएंगे। वैसे तो 18 बाई 18 या 20 बाई 20 फीट पर ही लगाना चाहिए। किसान साथियों, मैं जब भी कोई बात कहता हूं तो उसका कारण भी बताता हूं, जो कि कोई नर्सरी वाला आपको नहीं बताएगा। मेरा काम नर्सरी के में पौधे नहीं बेचना है, नर्सरी का काम नहीं करना, मेरा काम आप लोगों को शिक्षित करना है। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि बहुत किसान मुझसे जुड़ते जा रहे हैं और मेरी बात मानने लगे हैं।
अब आप ये देखिए कि मैं 15 बाई 15 या 18 बाई 18 पर क्यों कह रहा हूं। किसान साथियों, जो नींबू का पेड़ होता है वो झाड़ीनुमा होता है, जो उसकी ऊंचाई है अधिक से अधिक 12-13 फीट जाएगी उसकी ऊंचाई, और बहुत ही ज़्यादा हो गई तो आपने कुछ भी उसकी कोई शाखा नहीं काटी तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 15 फीट जाएगी। इसलिए ये नीचे की तरफ झाड़ीनुमा जो पौधे होते हैं वो नीचे की तरफ को फैलते हैं। तो जब वो चारों तरफ फैलेगा तो आप देखेंगे कि पाँच पंद्रह बाई पंद्रह का पौधा जो है ना पाँच साल में मिलने लगता है। अब आइए जानते हैं पहला कारण। जो नींबू का पौधा है उसकी ऊंचाई अधिक से अधिक 12 फीट या 15 फीट होगी और इसी कारण इसका फैलाव बहुत अधिक होता है, चूंकि ये झाड़ीनुमा पेड़ होता है। अगर आपके पौधे 20 बाई 20 पर भी लगे हैं और उनकी देखरेख अच्छी है तो वो पाँच साल बाद ही मिल जाते हैं। और मिलने के बाद उन पर स्प्रे करना, नींबू को तोड़ना, ज़मीन में खोरा लगाना और जो ट्रैक्टर चलाते हैं वो चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है। डॉक्टर रोहित ग्रेनेवाल अमरावती के रहने वाले nimboo ki kheti करते हैं। उनका मेरे पास आज फ़ोन आया, कह रहे त्यागी जी गलती से तेरह बाई दस पर मैंने पौधे लगा दिए और वो चार साल बाद ही पौधे मिल गए। तो मैंने उन्हें सुझाव दिया कि आप दस वाली लाइन और तेरह वाली लाइन हटा दीजिए, छब्बीस बाई बीस पर पौधे हो जाएंगे। गुजरात में पच्चीस बाई पच्चीस पर लगाते हैं, आपके छब्बीस बाई बीस पर हो जाएंगे, पौधे आधे हो जाएंगे, पानी की मात्रा कम लगेगी, देखरेख कम होगी, फैलाव अधिक होगा, नींबू अधिक लगेंगे। बचत भी एक आमदनी होती है। अब आइए देखते हैं दूसरा कारण। दूसरा कारण है बागवानी में जब भी हम ट्रैक्टर चलाते हैं तो जो नींबू के पौधे होते हैं आपने देखा उनमें कांटे बहुत होते हैं, और जब ट्रैक्टर चलाएंगे और पौधे मिल जाएंगे तो आपको ट्रैक्टर चलाने में परेशानी होगी या पावर टिलर चलाने में परेशानी होगी, और इससे पौधे एक दूसरे से रगड़ खाएंगे, और जब रगड़ खाएंगे तो उनमें घाव हो जाएगा, जब उनमें घाव हो जाएगा तो उनमें गोमोसिस रोग शुरू हो जाएगा। क्या ये बातें किसी नर्सरी वाले ने आपको बताई हैं? नहीं, क्योंकि उसका उद्देश्य तो आपको अधिक से अधिक पौधे बेचकर अधिक से अधिक लाभ कमाना है, और आपको इतना समय नहीं होता कि वो एक घंटे में ही आपको इतना मंत्रमुग्ध कर देता है कि आप पौधे लेकर लाखों की आमदनी को सोचकर तुरंत चल पड़ते हैं वहां से लेकर।
किसान साथियों, तीसरा कारण, सघन बागवानी में जब 10 बाई 10 पर पौधे होंगे तो ये तीन या चार साल बाद ही एक दूसरे से मिल जाएंगे और जब हवा चलेगी तो पौधे एक दूसरे से रगड़ खाएंगे और फिर वही बात होगी कि कांटे होने के कारण एक दूसरे से रगड़ खाने पर इन पर घाव होंगे, इन पर कैंकर भी आएगा, इन पर गोमासिस भी आएगा और दूसरे रोग भी आएंगे। इसके साथ साथ जो मजदूर काम कर रहे हैं वो भी न ढंग से स्प्रे कर सकेंगे, वो भी बचेंगे, जिससे आपके पौधे पर सही स्प्रे भी नहीं होगा, दवाई भी नहीं लगेगी और आपका पौधा सही नहीं होगा। अब आप करते हैं कटिंग। किसान साथियों, नींबू में कटिंग जो शुरू के तीन साल होते हैं पौधों को सेप देने के लिए थोड़ा सा कि उसकी डालियां न पड़े। गुजरात में तो कटिंग करते ही नहीं। आज मेरी एक पटेल भाई थे, मेरे को नाम याद नहीं पूरा, वो कह रहे थे कि त्यागी जी हमारे यहाँ तो कटिंग नहीं करते। मैंने कहा आपके जो नींबू के पौधे ज़मीन पर पड़े रहते क्या वो ख़राब नहीं होते? नींबू जो नींबू लगते हैं, कहते हैं जी नींबू सबसे ज़्यादा जो नीचे शाखाएँ होती हैं उन पर ही लगते हैं। फिर मैंने ध्यान से सोचा कि ऐसा क्यों होता है उनके यहाँ, क्योंकि उनकी ज़मीन में नमी नहीं है। उनकी ज़मीन हमारी जो उत्तर भारत की ज़मीन है उनसे बिल्कुल अलग है। हम थोड़ा ये चाहते हैं कि डालियाँ ज़मीन को न छुए, इसलिए प्रारंभिक दो तीन साल में नीचे की तरफ की इस प्रकार कटिंग करते हैं कि एक डेढ़ मीटर से ऊपर से उसका फैलाव हो और जो सूखी शाखाएं सिर्फ उनको कर दें। इसमें अमरूद की तरह कटिंग नहीं करते हैं। किसान साथियों, ये बताएं मैंने तीन कारण। अब आइए मुख्य बिंदु पर कि नर्सरी वाला आपका दिमाग कैसे घुमाता है। देखिए, उसकी गलती नहीं है, उसने तो दुकान खोली हुई है, उसका बिजनेस है, वो मार्केटिंग करता है। बात यह है सफल कौन होता है, ग्राहक होता है या बेचने वाला होता है। ऐसे बहुत कम होते हैं कि जो कि दोनों ही एक दूसरे की सोचते हैं। अब वह आपको क्या बताएगा कि ये पौधा जो आप ले जा रहे हैं डेढ़ साल में फल देना शुरू कर देगा, और वो ये भी कहेगा कि ये जो एक एकड़ में साढ़े चार सौ पेड़ लगा रहे हैं, चार सौ पचास पेड़ लगा रहे हैं, प्रत्येक पेड़ कम से कम पंद्रह से बीस किलो आपको नींबू देगा। लेकिन हकीकत ये है कि वो एक साल में सरवाइव ही बहुत कम पौधे करेंगे। आपने कभी ये पूछकर देखिए कि चलिए मुझे अपने बेचे हुए पौधों का कोई बाग दिखाइए कि वो दूसरे साल में मैं देखता हूँ उसमें कितना नींबू लगा हुआ। और नींबू के जो उत्तर भारत है दो ही सीजन मुख्य होते हैं, एक गर्मियों में होता है जिस पौधे का बताते हैं मार्च अप्रैल में, तो आप अप्रैल के अंत में जाइए और कहिए मुझे अब दिखाओ पौधा, और तब जून जुलाई में खरीदिए। और दूसरा अब जुलाई में जाइए तो पौधों पर नींबू मिलेंगे आपको। तो ये देखिए कि कितने साल का पौधा है, अपनी विवेचना करिए और पता करिए। अब जो ये गुना करते हैं कि 450 गुना 15, हकीकत ये नहीं है।
इसमें एक दूसरा पहलू ये भी है कि कम से कम आप 5 से 10 परसेंट की मोर्टेलिटी लेकर चलिए। जो गुट्टी वाले पौधे हैं उसमें 10 परसेंट पौधे आपके कामयाब नहीं होंगे। ये आप किसी भी गुट्टी वाले से जाकर 10-5 से पूछिए, अगर नहीं है तो मेरे पास आइए, मैं आपको 10 ऐसे किसानों को दिखाऊंगा जो कि रोने के अलावा कुछ नहीं कर रहे हैं। अब आइए वह कैसे आपको कैलकुलेशन करता है। एक कॉपी निकालेगा और कागज पर लिखेगा कि एक एकड़ में 450 पौधे लगे, डेढ़ साल बाद 450 गुना 15 यानी 6750 किलो फल आपको मिले। और आप मंत्रमुग्ध होकर सुनने लगते हैं। एसी केबन है, आपके लिए चाय आ गई है, पानी पूछ लिया गया है, आपको चौधरी साहब भी कह दिया गया है। अब वो 1750 जो किलो हुए हैं नींबू, उनको कहेगा कि जी देखिए बाजार में ठेली पर 70-80 रुपए किलो नींबू बिक रहा है। वो ये नहीं बताएगा कि मंडी में 30 रुपए बिकता है या अब की बार 20 रुपए भी बिक रहा है। तो कहेगा चलिए हम 40 रुपए लगा लेते हैं। तो 40 गुणा 6750, इस हिसाब से 2,70,000 रुपए की आपको आमदनी हो गई। अब आप ये सोचने लगते हैं यार एक एकड़ में 2,70,000 में से मैंने अगर इसके सारे पौधों की कॉस्ट निकाल ली तो आपको डेढ़ साल बाद बराबर पर आ गए आप, और अगले साल से आपको वो फिर 10 किलो नींबू बढ़ा देगा। और किसान साथियों ये बताएगा कि 2,70,000 में से ये भूल जाए आपके आपने पौधे कितने के लिए, आप 70,000 कॉस्ट निकाल लीजिए और 2 लाख प्रति एकड़ की आपको आमदनी हो गई। लेकिन काश ऐसा होता। व्यावसायिक उत्पादन कोई भी पौधा बीजू या गुट्टी वाला ढाई से तीन साल के बाद ही शुरू होता है। बीजू पौधा चूंकि एक साल का होता है, जो मैंने सीसीआरआई के बाग में आपको पौधे दिखाए थे वो चार साल के पौधे थे जिन पर 40 किलो तक नींबू आता है। तो पहला ये सोच लीजिए कि आपको तीन साल बाद ही फल लेना है। अगर तीसरे साल फल आ गया, उस पर फूल आ गए, तो आप उन्हें नहीं रखेंगे, क्योंकि आपको पौधे का साइज बढ़ाना है। ऐसा क्यों होता है? जब पौधा अपरिपक्व होता है, यानी फल सहने लायक नहीं हुआ, फूल सहने लायक नहीं हुआ, तो उसके फल अक्सर गिर जाते हैं। आप थोड़ा सोचिए कि कुछ काफ़ी किसानों के आते हैं कि मेरा दूसरे साल दो साल का पौधा इसके फूल गिर गए। अरे पहले उसे परिपक्व होने दीजिए, उसको मजबूत होने दीजिए, उसे भरपूर खाना लेने दीजिए, उसका तंदुरुस्त होने दीजिए उस पौधे को।
इस प्रकार पहले साल दो लाख सत्तर हज़ार, दूसरे साल ये डबल हो जाएंगी। जैसे ही पाँच लाख चालीस हज़ार आते हैं तो आप एक चिर निद्रा में सोचने लगते हैं, अरे यार इतना तो मैं गन्ने में करता हूँ, एक साल बाद फसल आती है, उसके एक साल बाद पेमेंट मिलता है, आप नींबू के उसे जाके पैसे ले लेते हैं। फ़ायदा किसको हुआ? नर्सरी वाले को। अगर मैं आपको सही बात बताता हूँ, मुझे इस बात से कोई दुख नहीं है कि पौधा तीन सौ रुपये का मिल रहा, साढ़े तीन सौ का मिल रहा, ढाई सौ रुपये का मिल रहा, लेकिन किसी को गलत बात बताना, किसी को भ्रमित करना, ये सही नहीं है। इसलिए किसान भाइयों, बात सबसे करिए, पौधे कहीं से भी लीजिए, लेकिन कुछ बातों को, महत्वपूर्ण जो बातें मैंने बताई हैं, इनको ध्यान में रखिए। दूसरे साल आमदनी डबल नहीं होने लगी। हाँ, अगर आप चार साल बाद नींबू पर फल लेंगे और बीजू पौधा लगाएंगे तो आपको चार साल बाद 40 किलो, अगर अच्छी देख रेख होगी तो 40 किलो नींबू से मिलना शुरू होगा। और जब पाँच साल बाद जो छठा साल आएगा, पौधा परिपक्व होगा, आपको 80 किलो एक क्विंटल तक नींबू मिल सकते हैं। और जो बढ़ते बढ़ते जब पैदा 10 साल बाद होगा तो पौधा दो क्विंटल तक भी नींबू दे सकता है। लेकिन इसके साथ कुछ कंडीशन है, आप उसकी देखरेख सही करेंगे। अब रही बात गर्मियों में देने की, अगर हर किसान चाहता है कि मेरे नींबू अप्रैल मई में आए, लेकिन ऐसा नहीं होता। जो कारण मैंने बताए हैं, क्या आपने पहले देखा था कि पाँच साल पहले या तीन साल पहले उत्तर भारत में नींबू की इतनी खेती होती थी? नहीं होती थी। कारण यही एक मुख्य कारण है। लेकिन अब मौसम में थोड़े बदलाव आए हैं। आप मेरी वेबसाइट www.amazingkisan.com पर जाइए और उसमें एक लेख है जो मार्च अप्रैल में फसल मिलती है, जिसे अप्रैल मई में हस्त बहार बोलते हैं, उस पर दो लेख हैं। एक है नींबू की हस्त बहार योजना जो ICAR, CCRI केंद्रीय नींबू वर्गीय अनुसंधान संस्थान की है, उसका हिंदी अनुवाद है। और एक हमने जब अगर सितंबर में बारिश हो जाए तब भी आप फल लेंगे तो आपको क्या कार्य करने हैं, क्या ये कोई बताता है आपको? पौधे ले लेंगे आप गुट्टी वाले, फिर फ़ोन करेंगे त्यागी जी को, मेरे पौधे में ये हो गया, मेरे पौधे में वो हो गया। मैंने कहा भाई उसी के पास जाओ, कहते जी वो तो फ़ोन ही नहीं उठाता या बताता नहीं है, और बताता भी है तो फिर कहता है ये दवाई ले लो मेरे यहाँ से, अगर ये नहीं लगाओगे तो फिर मेरी कोई गारंटी नहीं है, आप उसके जाल में फंसते जाइए। मेरी वेबसाइट पर मैंने बहुत सारे लेख लिखे हुए हैं और वो लेख हम किसानों ने अपनाए हुए हैं। अगर आप उन लेखों को देखोगे, पढ़ोगे तो निश्चित रूप से आपके पौधे अच्छे फल देंगे।
तो जो बीजू पौधा है किसान साथियों, आप या अगर आपने गुट्टी का लगा भी लिया, प्लीज़ उस पर तीन साल से पहले फल मत लीजिए, पौधे को बड़ा होने दीजिए। जितने भी साल जिंदा रहेगा वो अच्छे फल तो मिलेंगे, पहले पौधे को करिए। अगर मेरी सुनते हैं तो आप चार साल तक पालिए उसको, आपको सारा पूरा हो जाएगा, लालच में मत पड़िए। अब प्रॉब्लम ये आती है कि जो इन लोगों के टारगेट कौन होते हैं, जो नर्सरी वाले होते हैं। आजकल एक बहुत अच्छा चला हुआ है, जैसे मैंने भी अपना सेवानिवृत्त होने के बाद मैंने भी काम किया कि मैं थोड़ा बिजी रहूँगा इस काम में, तो काफ़ी लोगों ने ज़मीन ली ले रखी है। अब जब उन्होंने व्यवसाय किया अच्छे पदों से, क्लास वन अफसर बहुत अच्छे पदों से रिटायर हुए हैं, उन्होंने कुछ कुछ ज़मीन पचास बीघे, सौ बीघे, बीस बीघे ज़मीन ले रखी है। वो सब इस प्रकार के भ्रामक विज्ञापन पढ़कर इसकी तरफ आकर्षित होते हैं और वो लोग इनके पहले टारगेट होते हैं। और दूसरे टारगेट होते हैं उनके बिल्कुल भोले भाले किसान जो बेचारे परेशान हो चुके होते हैं। कई किसान मेरे पास आए, कहते हैं हम पाँच एकड़ में लगाना चाहते हैं, हमें नींबू दे दो। मैं कहता हूँ, मैंने कहा भाई मेरे को क्यों इतना ईमानदार समझते हो, क्या पता मैं आपका मूर्ख बना रहा हूँ। मैंने कहा एक एकड़ से शुरू करिए। और जब मैं पंद्रह बाई पंद्रह बताता हूँ, डरते डरते भी उन्हें बीस बाई बीस पर तो वो बिदक जाएंगे। अगर मैं पंद्रह बाई पंद्रह बताता हूँ तो एक ने तो मुझे ये कहा कि त्यागी साहब आपकी यही बात बस मुझे बहुत अच्छी लगती है कि आप ये नहीं सोचते कि मेरे पौधे ज़्यादा बिके। नहीं, अगर आप खुश रहेंगे, मुझे पौधों की आमदनी पर सर्वाइव नहीं करना है। भारत सरकार की जो पेंशन योजना है वो मेरे और मेरी मिसेज के लिए बहुत है। मैं जितना भी प्रॉफिट लेता हूँ, जो पौधे लाया हूँ वो रख रखाव और थोड़ा बहुत प्रॉफिट ही लेता हूँ, इसलिए मैं इसको बिल्कुल नहीं सोचता। और शायद यही कारण है कि मुझे इतना प्यार मिल रहा। अब सुनिए दवाई वालों की बात, और इसमें कुछ कम पढ़े लिखों की बात नहीं, अच्छे अच्छे पढ़े लिखे लोग भी करते हैं। वो क्या करते हैं, उसके पौधे में कुछ कमी दिखाई दी, वो एक फ़ोटो खींच लेंगे, उस फोटो को ले जाकर दुकानदार को दिखाएंगे, भाई मेरे पौधे में ये कमी आ गई। अब दुकानदार को ये तो पता नहीं, उसे तो दवाई बेचनी है। अब वो जब फोटो दिखाएंगे उसकी समझ में तो कुछ आएगा नहीं, वो उसे कहेगा कि एक तो फंगिसाइड पकड़ा देगा और उसके साथ साथ जो है ना ये भी कहेगा कि ये एक माइक्रोन्यूट्रेंट भी ले जाओ, चूँकि उसे पता तो नहीं है। जैसे आप किसी साधारण दवा वाले जो झोला छाप डॉक्टर होते हैं उनके पास जाते हैं तो चार पांच दवाई देते हैं, और इसके साथ में एक स्टिकर भी पकड़ा देगा, कोई तो काम करेगा। एक फंगिसाइड दे दिया आपको, एक माइक्रोन्यूट्रेंट दे दिया और एक आपको कोई पेस्टिसाइड दे दिया, तीन दवाई दे दी, एक ये दे दी, उसके तीन सौ चार सौ रुपये बन गए। आपको फ़ायदा होता है, होगा, नहीं होता है ना हो। जबकि हो सकता है कि वो सिर्फ आपको पैंतीस रुपये के मैग्नीशियम सल्फेट से काम चल जाए और उसकी बजाय धीरे से वो तीन सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक का बिल आपको थमा देता है।
किसान साथियों, अगर आप गूगल पर जाएंगे आपको बहुत सारी चीज़ें पड़ेंगी। और जो नींबू और अमरूद की बागवानी करने किसान हैं, कृपया वो एक बार मेरी वेबसाइट पर अवश्य जाएं, अमेजिंग किसान डॉट कॉम पर जाएं, वहाँ आपको बहुत मटेरियल मिलेगा। जो कृषि विभाग की अच्छी अच्छी पुस्तकें हैं 30 से 40 पेज की, वो मैंने हिंदी में वहाँ पर रखी हुई है, उनको पढ़िए। जो किसानों ने के जो प्रयोग किए हैं, उनके जो परिणाम निकले, उन पर लेख लिखे हैं, वो मैंने वहाँ पर लिखे हैं। आप उनको देखिए, आपकी 80% समस्या हल हो जाएगी, आपकी बचत होगी। बचत भी एक आमदनी होती है। अब किसान साथियों, आपको करना क्या है? नवेद भाई कहते हैं कि आप एक डायरी बना लीजिए और उस डायरी में हर महीने जो पौधे में कमी आई उसको लिखिए, भाई मैंने ये कमी नोट की। अगर हो सके उसका फोटो रखिए या कहीं किसी प्रकार अपने मोबाइल में रख लीजिए, नंबर डालकर उस फोटो पर, नंबर 1, ये तारीख, ये कमी दिखाई दी और फोटो नंबर ये। अब आप पता करिए, कई आदमियों से पता करिए कि इसमें इसका क्या इलाज है। अगर आपने वो इलाज किया, उस दवाई का नाम लिख लीजिए और उसका क्या परिणाम मिला वो भी लिख लीजिए। इसी प्रकार पूरे साल अपनी डायरी में मेंटेन कीजिए। किसान साथियों, आपको लगेगा कि अगले साल आपको किसी की सलाह की आवश्यकता नहीं है। अपनी डायरी निकालिए, उसमें से देखिए और उस प्रकार कार्य कीजिए, उन पर थोड़ा लिखिए, डायरी मेंटेन करिए, आपको अवश्य फायदा होगा। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे अवश्य लिखिए और थोड़ा जागरूक बनिए, जागरूक उपभोक्ता बनिए। पौधे महंगे लेने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन किसी की भ्रामक बातों में मत आइए। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।